भोजपुरी समाज के लायक नहीं हूँ, तो मैं इस भोजपुरी समाज को छोड़ के किसी और इंडस्ट्री में चला जाऊँगा। मुझे मेहनत करने आता है।
भोजपुरी सुपरस्टार Khesari Lal Yadav देर रात करीबन तीन बजे फिर से एक बार लाइव आए और उन्होंने भोजपुरी इंडस्ट्री छोड़ने की बात तक कह डाली। भोजपुरी एक्टर ने कहा कि उनकी बेटी का कोई कसूर नहीं है। आज पूरे दिन मैं कोई काम नहीं कर पाया हूं, मुझे नींद नहीं आ रही है, भूख नहीं लग रही है। कारण एक है कि मैं एक पिता हूं। बता दें कि कुछ वक्त पहले एक LIVE वीडियो में उनके किसी करीबी ने एक लड़के को थप्पड़ मार दिया था, जिसके बाद उनकी बेटी का नाम और फोटो इस्तेमाल करके एक वीडियो इंटरनेट पर वायरल किया जा रहा है, जिसकी वजह से खेसारी पूरी तरह से टूट गए हैं।
प्रणाम। हम जानते हैं कि इंडिया में बहुत तीन बज गया होगा, तीन बजे सुबह, अभी यहाँ तो नौ बज रहा है, दस बज रहा है। बट मैं सिर्फ आप सबसे एक ही बात कहना चाहता हूँ, जो भी अभी जुड़े हैं मेरे से उनको दिल से प्रणाम, थैंक यू सो मच कि आप लोग इतने रात को भी इतने सुबह में आप लोग जुड़े मेरे से। मैं सब उन सबसे यही बोलना चाहता हूँ, मैं यहाँ सिर्फ काम करने आया हूँ यार। प्लीज़ मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि मुझे काम करने दो। आज पूरे दिन मैं काम नहीं कर पाया, मुझे नींद नहीं आ रही है, भूख नहीं लग रही है। रीज़न एक है कि मैं एक पिता भी हूँ। ठीक है, गाना बजाना अलग मैटर है, मैं तो दिनों रात सिर्फ मनोरंजन का काम करना चाहता हूँ, मुझे काम करने दो। अगर आप लोगों को लगता है कि मैं भोजपुरी भाषा के लिए कुछ नहीं किया है और मैं नहीं कर पाऊँगा, तो आप पूरी जनता से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग बताओ कि मैं क्या आपका मनोरंजन ठीक से नहीं करा पाता या मैं आपके मनोरंजन में कोई कमी करता हूँ। भोजपुरी भाषा के लिए, अच्छी फिल्मों के लिए दिनों रात, चाहे अपने बॉडी के लिए हो या जग के हो या रो के हो, गा के हो, धूप हो या जाड़ जाड़ हो या सर्दी हो या कुछ भी हो, मैं बीमार भी रहता हूँ तो काम करता हूँ। आप लोग पूरे इंडस्ट्री में पूछ सकते हैं मेरे काम करने की क्षमता को। अगर किसी को ऐसा लगता है, इस भोजपुरी समाज में किसी भी इंसान को ऐसा लगता है कि मैं भोजपुरी के लायक ही नहीं हूँ, भोजपुरी समाज के लायक नहीं हूँ, तो मैं इस भोजपुरी समाज को छोड़ के किसी और इंडस्ट्री में चला जाऊँगा। मुझे मेहनत करने आता है, मैं वहाँ भी अपने आप को साबित करूँगा, ऐसा नहीं कि नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि मुझे करना आता है। मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहा हूँ। आज मेरे इतने सारे दो दो सौ गाने मेरे डिलीट हो गए, कितने सारे गाना मेरा गाया हुआ चोरी करके लोग गाने लगे, चोरी करके लोग गा रहे हैं, मेरा शूटिंग किया हुआ गाना चोरी करके लोग गा देते हैं, उठा के गा रहे हैं। इसलिए क्योंकि मेरे पास कंपनियां नहीं है। आज मेरे पास मात्र तीन से चार कंपनियां हैं, उनके लिए कितना काम करूंगा। मैं महीने का बीस गाना गाने वाला, तीस तीस गाना गाने वाला आदमी आज महीने का दस गाना गा रहा हूँ। तो बहुत सारे लोगों का नुकसान भी हो रहा है। मेरा तो छोड़िए क्या नुकसान होता है नहीं पता, बट मैं चौबीस घंटा काम करने वाला आदमी और मुझे एकदम रोक दिया गया है कि तू नहीं कर सकता। और ये कौन है क्या है नहीं पता, मेरे जीवन में क्यों आए कैसे आए, बट मैं यहाँ मैं सबसे रिक्वेस्ट करने यही आया हूँ। इतनी आज तीन बजे सुबह में, इंडिया के तीन बजे हुए, यहाँ तो दस बज रहे हैं रात को। मैं आज पूरा दिन काम नहीं कर पाया, सुबह से खाया नहीं। रीज़न कि मैं एक पिता भी हूँ, एक इंसान के हो नाते एक पिता भी हूँ, एक कलाकार के नाते एक पिता भी हूँ, मेरे साथ एक परिवार भी है, मेरा फैमिली भी है। मैं अपने फैमिली के लिए बड़ा सक्रिय रहता हूँ। मैं जितना ईमानदार अपने फैमिली के लिए हूँ उतना ही मैं अपने जनता के लिए हूँ। उनके लिए हमेशा मैं अपने परिवार तक को टाइम नहीं देता, अपने बच्चों तक को टाइम नहीं देता, सिर्फ इसलिए ताकि मेरा भगवान मेरे से गुस्सा ना हो जाए, वो लोग नाराज़ ना हो जाए, मैं उनके टाइम से मनोरंजन नहीं करा पाया, इसलिए मैं अपनी फैमिली को टाइम नहीं देता। टाइम मिलता है तो कोशिश करता हूँ कि उनको शूटिंग पे लेके आऊँ, उनको जहाँ जाता हूँ कोशिश करता हूँ लेके जाने के लिए। मत करिए आप लोग प्लीज़, मुझे काम करने दीजिए, आप लोग परेशान मत करिए मुझे कि मैं अपने फैमिली से भी दूर हो जाऊं और कहीं चला जाऊं। अगर लोगों को लगता है कि मैं भोजपुरी के लायक नहीं हूं तो आप सडनली बोलिए कि हाँ तुम इस भोजपुरी के लायक नहीं हो, तुमने भोजपुरी को कुछ नहीं दिया है। कोशिश करता हूँ, बादशाह जैसे लोगों को भोजपुरी में कोशिश करता है आदमी, बड़े बड़े म्यूजिक डायरेक्टरों से लेकर बड़े बड़े कंपनियों से लेकर बड़ा बड़ा वीडियो से लेकर अपनी भाषा को हर जगह प्रेजेंट करने की कोशिश करता। आज वर्ल्ड में हर जगह स्थान आपका भोजपुरी समाज रख रहा है, तो कुछ तो मैंने किया है कि हाँ आप मेरे ही रूप में कहीं ना कहीं अपना भाषा तो पूरे वर्ल्ड में छाया है। तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि नहीं लगता है पता नहीं मुझे, बट बहुत तकलीफ हो रही है, इतनी तकलीफ आज तीन महीने से मैं सिर्फ समझिए कि दो दो सौ गाने मेरे डिलीट हो गए, कितने सारे गाने मेरे गाए हुए शूटिंग किए हुए लोग उठा उठा कर उसको गा रहे हैं कहीं ना कहीं से सुन के। सिर्फ बर्बाद बर्दाश्त कर रहा हूँ, लेकिन आज बहुत ज़्यादा तकलीफ हुआ, बट कोई नहीं। अगर मैं जनता, इसीलिए जनता से कुछ भी तकलीफ होता है तो आप सभी मेरे गार्जियन हैं, आप ही सब मेरे भगवान हैं, क्योंकि आपने ही मुझे बनाया है। तो मैं किससे बोलूं, किससे कहने जाऊं।
बट कोई नहीं, अगर आप लोग को लगता है कि मैं भोजपुरी का लायक नहीं हूँ तो, लेकिन मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ मुझे जितना आपको बोलना है कहना है कहिए प्लीज़। मेरे पास एक फैमिली है जिनका कोई दोष नहीं मेरे बड़ा होने में, सिर्फ उन्होंने त्याग दिया है मुझे, उन्होंने सिर्फ मुझे त्याग कर सिर्फ आपके खुशी के लिए छोड़ा है, अपनी खुशी को ना। वो छठ, मेरी वाइफ कभी छठ भी मनाती है तो उसके साथ नहीं रह पाता, अपने बच्चों के बर्थडे पे कभी कभी आ जाता हूँ, सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं आपका मनोरंजन कराता हूँ, मैं आपके मनोरंजन के लिए सोचता हूँ हर वक्त। उसमें अगर मैं गुनाहगार हूँ तो आपको लगता है तो आप लोग बिल्कुल बोलिए मुझसे कि तू इस लायक नहीं है। मैं किसी भी इंडस्ट्री में जाऊंगा तो अपने आप को कुछ तो बना ही लूंगा, क्योंकि मुझे मेहनत करने आता है। आज नहीं तो कल भगवान जगह मुझे दे ही देगी। जब एक लिट्टी बेचने वाला बेटा, एक दूध बेचने वाला, लोगों का जूठा धोने वाला आदमी, लोगों के घर में नौकर बन के मैंने काम किया है और मैं वहां से उठ के यहाँ तक आ सकता हूँ, तो आज तो आप लोगों ने उस लायक बना दिया है कि मैं कहीं भी मेहनत करूंगा तो अपने बीवी बच्चों का पेट पाल सकता हूँ। बहुत तकलीफ में हूँ, इतना कि मैं अपने जीवन में इतना तकलीफ कभी नहीं हुआ था मुझे। ठीक है, एक बार गलतियां किसी ने की, ठीक है, उसको सुलह किया, लेकिन अभी तो मेरे business से लेकर, मेरे करियर से लेकर, मेरे परिवार से लेकर हर जगह से मुझे घेरा जा रहा है। मैं गा नहीं पा रहा हूँ, गाने गाए हुए मेरी दुनिया गा देती है, उठा उठा कर रिलीज कर देती है। मैं क्या करूँगा? मैं मेरा पैसा भी बर्बाद हो रहा है, मेरा मेहनत भी बर्बाद हो रहा है, मेरा गायकी भी बर्बाद हो रहा है, मेरा हर चीज़ तो बर्बाद ही हो रहा है। बट कोई नहीं, अगर आप लोग को लगता है कि मैं उस लायक नहीं हूँ तो प्लीज़ आप लोग बोलिएगा, मैं भोजपुरी छोड़ दूंगा, मैं कहीं और जाके भी आप लोगों का मनोरंजन करा दूंगा। आप उस भाषा का देखिएगा जिस भाषा में मैं काम करूंगा। बट अब लगता है कि नहीं, क्योंकि जिसका दोष नहीं है उस फैमिली का, अब बच्चा पैदा करना गुनाह है, किसी बीबी का पति होना गुनाह है, किसी बेटी का बाप होना गुनाह है, किसी माँ का बेटा होना गुनाह है, तो मैं क्या करूं? सब लोग तो उसी रास्ते से आते हैं। अरे दुनिया प्रकृति का नियम है, जो आप आए हैं तो आपको ये दायित्व पूरा करना है। बट कोई नहीं, मैंने कोशिश की, अपनी गरीबी को आज भी याद रखता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं बहुत ईगो में रहता हूँ, नहीं, मैं सबका सम्मान करता हूँ। आप लोग पूछ लीजिए, पूरी इंडस्ट्री बताएगी कि हाँ Khesari Lal Yadav काम के लिए कैसा सक्रिय है। मैं अपने परिवार के पास बॉम्बे में रह के नहीं जा पाता हूँ। रीज़न ये है कि मैं डे नाइट शूट करता हूँ, उन लोगों को टाइम नहीं देता हूँ, सिर्फ इसलिए कि मैं सिर्फ भोजपुरी के लिए जीता हूँ, मरता हूँ, हर चीज़ भोजपुरी के लिए करता हूँ। और शायद लोगों को ये समझ में नहीं आता होगा, पर कोई नहीं, अब आप ही लोग सब कुछ हैं, अब आप लोग को ही देखना है कि मुझे क्या करना है। आप प्लीज़ बताइएगा ज़रूर। दुख है इसलिए जाहिर किया, मन तो नहीं करता था, बट एक पिता होने के नाते तकलीफ बहुत हो रही है कि उसका कोई दोष नहीं था। कल चल के ये चीज़ें वो देखेगी, आज वो बड़ी हो गई है, वो चीज़ें समझती है, उसको ये भी पता है कि उसका पिता आज दुनिया के दिलों पर राज करता है। जब वो ये सब देखेगी तो कैसे उसे आंख मिलाऊंगा, ये चीज़ें थोड़ी सी तकलीफ दे रही है मुझे। एक पिता होने के नाते ये तकलीफ हो रहा है मुझे कि उसके सामने मैं कैसे जाऊंगा कि उसके पिता के वजह से उसको बेइज्जत किया जा रहा है और उसी के भाषा के लोग कर रहे हैं जिस भाषा की वो बेटी है। मैं फ़ोन तक नहीं कर पा रहा हूँ उसको, सिर्फ इसीलिए कि बात करने का मन नहीं कर रहा है उससे। क्या बात करूँ मैं उससे, या जो मेरे वजह से बेइज्जत हो रही है। सॉरी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.